हेलो एंड वेल्कम तो दा चैनल इस इस मुस्कान रुपता आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले ही करेक्शन विंडो से रिलेटेड एक बहुत बड़े अपडेट के बारे में एंड उससे पहले आपसे यह कहना चाहूंगी कि आज यान की 15th of October है मतलब आपके registration को complete करने की last date है तो अभी तक जिस जिसने अपना registration नहीं कराया है किसी रिजन की वज़े से अगर आप last date के लिए बैठे भी है तो प्लीज अपना registration करा लेजिए कि नहीं तो बाद में आपको दिक्कत होगी या फिर आपने अभी तक अपना किसी ने अपना fee payment अगर नहीं करा पाया ह है तो अभी तक उसको आज रात बारा बजे से पहले आप अपना fee payment को complete करा लेजिए and this was all about the registration आप बात करते हैं एक correction window के बारे में जिससे related ये अपडेट था कि आपके जो correction window है वो दो दिन के लिए open होनी थी and कौन से दो दिन आपके जो correction window है वो open रहेगी वो रहेगी आपकी 17th and 18th of October को आपकी open रहेगी correction window and कल का यानि के 16th of October का आपके लिए gap रहेगा कल के दिन आपको कोई काम नहीं होगा online admissions related तो बस यही आपका बड़ा अपडेट था कि जो आपकी correction window है वो 17th and 18th of October को open रहेगी तो अभी तक अगर आपसे कोई भी गलतियां होई हो तो उसको एक बार अपने form में चेक कर लें क्योंकि correction window देखिए सिर्फ 48 घंटे के लिए open रहेगी अगर जो भी चीज आपसे mistake हुई है उसको एक copy पे आप note करके रख लीजी कि हमसे यह चीज निस्टेक हो गई है किसी की mom dad की अगर spelling गलत हो गई है या आपके डियो भी गलत हो गई है या किसी का email गलत हो गया है किसी ने कोई चीज या फिर आपके जो पर्साइंट जो आपने परसेंटाइल में marks डाल देंगी कोई भी आपसे गलतियां होई है उसको एक paper पे नोट करके रख लीजिए ताकि अब आप दापसी लाष कमका शुटे तेंट वर वोच्टिंगू